हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स B.Sc. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, मेरा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं सीरीज ऑफ फंक्शन पे कैसे हम पता करेंगे यहाँ पे कि हमारे पास ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है कि नहीं। यहाँ पे दो टेस्ट बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, one is Abel test and second one is Dirichlet test. Student, ये दोनों टेस्ट पे हम बात करेंगे क्या क्या कंडीशंस होती है। इससे पहले मैंने यहाँ पे uniformly convergence of series of function and sequence दोनों पे वीडियो अपलोड कर चुका हूं, एक बार आप वो जाके देख सकते हैं। यहाँ पे आपको आईडी पे मिल जाएगा या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टूडेंट देखिए, करेंगे ABEL'S Test क्या होता है। अगर हमारे पास इस टाइप का f n x into g n x कोई प्रोडक्ट हमारे पास दो फंक्शन दे रखे हैं और उनका सीरीज बन रहा है यहाँ पे, और उसके बारे में पता करना है कि ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या नहीं है, तो सुन यहाँ पे क्या करेंगे, जो सबसे पहला फंक्शन एफ एन एक्स है उसका अगर सीरीज ले, अगर वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो और जो सेकंड फंक्शन है वो हमारे पास मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग सीक्वेंस हो, सेकंड फंक्शन की डिक्रीजिंग सीक्वेंस हो और बाउंडेड हो, तो ये जो प्रोडक्ट फंक्शन होता है उसकी सीरीज हमारे पास यहां पे क्या होती है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होती है, राइट। एक एग्जांपल देता हूं और एग्जांपल से इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सो सुन क्वेश्चन देखिए, show that this summation minus one power n minus one upon n x power n is uniformly convergent between minus one to one. तो सुन यहाँ पे हम एफ एन एक्स और जी एन एक्स लेंगे। सबसे पहले हम लेंगे एफ एन एक्स, तो हमने यहाँ पे क्या करा सुन, ये जो हमने एफ एन एक्स ले लिया और यहाँ पे इसको हमने क्या ले लिया, जी एन एक्स ले लिया। तो हम देखेंगे कि यार ये जो एफ एन एक्स है अगर ये हमारे पास कन्वर्जेंट है और ये जी एन एक्स अगर ये बाउंडेड है और मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है, तो यार इसका जो प्रोडक्ट होगा, मतलब ये जो होगा ये हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा बाय द ABEL'S Test. तो हम इसको लेंगे, है ना। अब हम जानते हैं कि minus one power n minus one upon n का समेशन लें तो हम जानते हैं कि ये ऑल्टरनेटिंग सीरीज होती है और बाय लेबनिज टेस्ट ये हमारे पास क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है। अगर ये कन्वर्जेंट है तो ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट भी हम इसको कह सकते हैं, है ना, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास x तो आ ही नहीं रहा है। क्लियर है, x नहीं आ रहा तो हम कह सकते हैं। क्लियर है। अब बात करेंगे सुन यहाँ पे जी एन एक्स के बारे में। अब जी एन एक्स जो दे रखा है, चूंकि हमारे पास माइनस वन टू वन दे रखा है, राइट, और माइनस वन टू वन में जब एन की वैल्यू आप वन टू थ्री रख दीजिए, या जो भी हमारे पास एक्स दे रखा है, जो एक्स की वैल्यू पर्टिकुलर कुछ भी आप माइनस वन टू वन में कोई भी वैल्यू रखेंगे, राइट, तो अल्टीमेटली ये जो सीरीज आएगी हमारे पास क्या आएगी स्टूडेंट, डिक्रीजिंग है, राइट। ऐसा नहीं कि गुरुजी माइनस वन से वन में तो सर ये डिक्रीज कैसे होगा, ऐसा नहीं, पर्टिकुलर कोई एक वैल्यू रखे। मान लीजिए कि एक्स की वैल्यू आपने रख दी यहाँ पे वन बाई टू, राइट, और वन बाई टू में फिर एन की वैल्यू वन टू थ्री रखेंगे तो डिक्रीज मिलेगा, राइट, वन बाई थ्री रखेंगे तो डिक्रीज मिलेगा। आपको लगता है कि माइनस वन बाई टू, तो उस वाले केस में भी डिक्रीज मिलेगा। गेटिंग माय पॉइंट? तो ये ध्यान देने की जरूरत है। ओके, तो इस इंटरवल में हमारे पास ये क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और चूंकि माइनस वन टू वन है तो ऑब्वियसली बाउंडेड तो हो गई होगा, राइट। तो जी एन एक्स है जो हमारे पास बाउंडेड भी है और मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग भी है, तो इसका जो प्रोडक्ट फंक्शन होगा वो हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा by the ABEL'S Test, right. तो इस तरह से हम इसको इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं। अब बात करते हैं स्टूडेंट DIRICHLET'S Test. अब DIRICHLET'S Test क्या होता है, यहाँ पे ये ध्यान देने की जरूरत है कि हमारे पास f n x g n x, ultimately जो भी ABEL'S Test और DIRICHLET'S Test होता है ये प्रोडक्ट फंक्शन पे होता है कि प्रोडक्ट फंक्शन की जो सीरीज होती है वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है कि नहीं है। अब मान लीजिए एफ एन एक्स और जी एन एक्स, हमारे पास जो ABEL'S Test था उसमें एफ एन एक्स जो था वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हमने पता करा कि हाँ यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है। दूसरा हमारे पास यहाँ पे मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है एंड बाउंडेड है, तो उसका प्रोडक्ट फंक्शन हमारे पास यहाँ पे क्या है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा बाय द ABEL'S Test. पर अगर बाई चांस हमारे पास एफ एन एक्स वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं है, राइट, तो उस वाले केस में हमारे पास दूसरी कंडीशन होती है, राइट। वो कंडीशन क्या होती है कि जो हमारे पास एफ एन एक्स की, एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा सा मैंने एफ एन जी एन को चेंज कर दिया, राइट। नॉर्मली एफ एन को मैं सीरीज में ले रहा था, जी एन को मैं सीक्वेंस में ले रहा था। इस बार मैंने एफ एन को सीक्वेंस में ले लिया, जी एन को मैंने सिर्फ बात बराबर है यार, कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। मतलब दोनों में से कोई एक की सीरीज और दूसरे की सीक्वेंस, राइट, है ना। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे जी एन एक्स को क्या ले लिया, चलो मैं इसको ऐसे ही करता हूँ, मान लीजिए मैं इसको एफ एन लिया, राइट, ये एफ एन लिया मैंने ताकि कंफ्यूजन नहीं हो, और इसको मैंने जी एन ले लिया, ठीक है। तो ये जो एफ एन एक्स है ना, एफ एन एक्स की जो सीरीज थी जो पहले यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट थी, मान लीजिए वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं हो पर वो बाउंडेड हो जाए, क्या जाए, बाउंडेड हो जाए, राइट। और अगर बाउंडेड हो जाए, है ना, तो बाउंडेड हो जाए और तो बाउंडेड हो जाए एंड जो जी एन एक्स है वो हमारे पास क्या हो, मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हो और जीरो को कन्वर्ज करे, तो उस वाले केस में इसका जो प्रोडक्ट फंक्शन होगा वो हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होता है, राइट, है ना। ये ध्यान देने की जरूरत है। तो देखो क्वेश्चन समझते हैं। तो सुन क्वेश्चन दे रखा है minus one power n minus one upon n plus x square, right. तो हमने क्या करा है सुन, यहाँ पे एफ एन एक्स को ले लिया one upon n upon x square और जी एन एक्स को हमने ले लिया minus one power n minus one, right. अब हम क्या करेंगे सुन, इसकी सीक्वेंस लें, राइट। ये हमने सीक्वेंस ले ली जो कि हम जानते हैं कि मोनोटोनिकली क्या होगी, डिक्रीजिंग होगी और एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट रखे तो भाई साहब ये तो जीरो पे जाएगी, राइट, क्योंकि एक्स की वैल्यू, आपको एक्स की वैल्यू कुछ भी रख लो, मान लीजिए टू रख लिया, थ्री रख लिया, कुछ भी रखो, अल्टीमेटली मान लीजिए टू रख दिया आपने, राइट। तो यार ये आएगा one upon one n plus four आएगा, राइट। और इस टाइम एन की वैल्यू जो भी आप रखते जाएंगे तो उससे हमारे पास सीक्वेंस मिलेगी और एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे कहाँ जाएगा, जीरो जाएगा और मोनोटोनिकली मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग तो है ही है, राइट। तो फर्स्ट कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई। अब जी एन एक्स जो है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, बाउंडेड होना चाहिए। भाई साहब minus one power n minus one तो वन और माइनस वन के अलावा वैल्यू तो आएगी नहीं, तो भाई साहब ये तो बाउंडेड है, राइट। तो ये बाउंडेड है और ये हमारे पास क्या आ रहा है, डिक्रीज कर रहा है और एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे जीरो पे जा रहा, दोनों कंडीशन डिस्प्ले की सेटिस्फाई हो गई, तो प्रोडक्ट फंक्शन हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो यार बहुत इजीली हम इस तरह से इसको समझ सकते हैं। सो सुन ये वाला क्वेश्चन देखिए, शो that e की power minus two x upon two power two minus one, e की power minus four x upon two four power two minus one, right. आपको पता करना है ये हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है कि नहीं, ये हमें पता करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको सीरीज फॉर्म में इस तरह से लिख सकते हैं, राइट। अब हम क्या करेंगे, इसको एफ एन एक्स और जी एन एक्स दो में तोड़ देंगे, राइट, क्योंकि हमें कुछ दिख नहीं रहा है तो हम इसको तोड़ देते हैं, राइट। एक को मैंने ये ले लिया, एक को हमने ये ले लिया, तो एक की सीरीज लेते हैं, दूसरी की हम सीक्वेंस लेते हैं, राइट। तो इसकी सीरीज ली हमने। अब इसकी सीरीज ली, यहाँ पे आपके मन में सवाल उठेगा सर कौन सा सीरीज लेना, कौन सा सीक्वेंस लेना, सर ये कैसे पता पड़ेगा, राइट। तो आपको ये देखना है कि जो भी हम सीक्वेंस ले वो हमारे पास क्या होनी चाहिए, डिक्रीजिंग होनी चाहिए एंड बाउंडेड हो या फिर एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे जीरो पे जा रही हो, राइट। ये दो में से कुछ ना होना चाहिए ताकि हम आबेल या DIRICHLET'S में कोई भी लगा सकते हैं, गेटिंग माय पॉइंट। तो हम यहाँ पे one upon two n square minus one लिया, अब हम इसको ले यहाँ पे summation one upon four n square minus one. तो यार बाय हम कंपेरिजन टेस्ट, हम इसको लिमिट कंपेरिजन टेस्ट हम जानते हैं कि वन अपॉन एन स्क्वायर, मतलब मैंने बोला जब भी ऐसा होता है तो हम कांस्टेंट को हटा दो, तो वन अपॉन एन स्क्वायर से क्या होगा, लेस देन इक्वल टू ये होगा, राइट। और one upon n square P series test से हमारे पास क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है, राइट। तो यार ये भी हमारे पास क्या जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा, राइट। तो ये तो हमारे पास एफ एन एक्स जो होगा वो क्या होगा, चूंकि ये हमारे पास कन्वर्जेंट है और ये एक्स पर डिपेंड नहीं कर रहा तो ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट भी हो जाएगा एक तरह से देखा जाए तो, राइट।
अब बात करेंगे जी एन एक्स, तो जी एन एक्स ई की power minus two n x, और जो कि मोनोटोनिकली क्या होता है हमारे पास डिक्रीजिंग होता है। इसका ग्राफ हमारे पास इस टाइप का होगा, एक डिक्रीज करेगा। और अगर हम देखें तो ये बाउंडेड भी एक तरह से देखा जाए तो n is equal to zero पर रखेंगे तो वन आएगा और इन्फाइनाइट पर रखेंगे तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो पे चला जाएगा, राइट, है ना। तो ये जीरो से वन पे जा रहा है, चूंकि हमारे पास एक्स जो देखा वो जीरो से बड़ा, आपके मन में सवाल नहीं उठ जाएगा गुरुजी माइनस इन्फिनिटी रखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। भाई माइनस इन्फिनिटी तो रख ही नहीं सकते आप, क्योंकि जीरो से बड़ा है, गेटिंग माय पॉइंट। तो इसके लिए हमारे पास जीरो से वन के तो ये बाउंडेड भी हो गया, और ये बाउंडेड है तो भाई साहब इसका प्रोडक्ट फंक्शन हमारे पास क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा by the Abel test, right. आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, show that this series is convergent uniformly between the close interval a b, right. तो फिर हम क्या करेंगे यहाँ पे, वही सेम दो अलग अलग भाग में तोड़ देंगे इसको, है ना। तो एक तो हमने लिया माइनस वन पावर एन और दूसरा हमने ये ले लिया, राइट। अब माइनस वन पावर एन तो भाई साहब बाउंडेड है, क्लियर है, बाउंडेड है, है ना, है ना, ठीक है। और जो ये हमारे पास ये जो है ये बाउंडेड है, और दूसरा हम बात करेंगे एफ एन एक्स, तो यार ये हमारे पास क्या होना चाहिए, डिक्रीजिंग होना चाहिए, और एन टेंड्स टू इन्फिनाइट पे क्या जाना चाहिए, जीरो पे जाना चाहिए, राइट। अगर ऐसा होता है तो इसका जो प्रोडक्ट फंक्शन हो जाएगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा बाय द DIRICHLET'S Test. यहाँ पे डिरिचले लगाएंगे हम, क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। अब आप बोलोगे सर कभी तो आप डिरिचले लगा रहे हो, सर कभी आप क्या लगा रहे हो, है ना, समझ में नहीं आ रहा है। तो यार देखो आपको देखना पड़ेगा, क्वेश्चन के हिसाब से हम देखना पड़ेगा कि हम क्या ले सकते हैं, राइट। क्योंकि हमारे पास ये जो एफ एन एक्स है और ये जी एन एक्स है, दोनों में से कोई भी हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं हो रहा, राइट। तो जब यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट दोनों में से कोई भी नहीं हो रहा तो फिर हम डिरिचले लगाते हैं, क्लियर है कि चलो भाई यूनिफॉर्मली तो बाउंडेड तो है कम से कम, राइट। तो ये जी एन एक्स हमारे पास बाउंडेड है, है ना, और ये हमारे पास डिक्रीजिंग हो रहा है और एन टेंड्स टू इन्फिनाइट पे क्या जा रहा है, जीरो पे जा रहा है। आप जब एन टेंड्स टू इन्फिनाइट रखोगे तो ये जीरो पे जाएगा, गेटिंग माय पॉइंट। तो यार ये हमारे पास देख लेंगे। वैसे आप एस एन एक्स भी देखोगे तो बाउंडेड तो वैसे सामने नजर आ रहा है कि बाउंडेड है, तो मुझे लगता है इसमें एस ओ पी एस लगाने की जरूरत नहीं है, राइट। तो हम जानते हैं यार ये हमारे पास क्या हो जाएगा, डिक्रीजिंग है, अंडरस्टूड है, डिक्रीजिंग है हमारे पास, एंड ये जो एफ एन एक्स है ये हमारे पास क्या है, जीरो को कन्वर्ज कर रहा है, तो इसका जो प्रोडक्ट फंक्शन हो जाएगा बाय DIRICHLE'S Test क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा। तो आप इजीली इस तरह से इसको यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं, राइट। सो स्टूडेंट एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्या बोल रहा है, summation minus one power n minus one x power n n into one plus x power n is uniformly convergent between the close interval zero to one. तो आपको ये चेक करना है, तो हम क्या करेंगे, minus one power n minus one upon n ये ले लेंगे और ये ले लेंगे। भाई साहब अब इसको हम कन्वर्जेंट देख सकते हैं, तो यहाँ पे आबेल लगेगा, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। और ये हमारे पास कन्वर्जेंट आ रहा है, तो ये हमारे पास क्या आना चाहिए, डिक्रीजिंग होना चाहिए और बाउंडेड होना चाहिए, राइट, इस इंटरवल के अंदर। तो यार ये तो हमारे पास कन्वर्जेंट आएगा बाय द लेबनिज टेस्ट, है ना, और एक्स नहीं आ रहा है तो ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट भी हो जाएगा, है ना, एक्स से इंडिपेंडेंट है, क्लियर है। अब बात करेंगे इसके बारे में कि यार ये हमारे पास डिक्रीजिंग है कि नहीं, तो अंडरस्टूड है, सामने दिख रहा है डिक्रीजिंग है ना, और हम जानते हैं कि जीरो टू वन के अंदर है, तो जीरो टू वन अंदर कोई भी वैल्यू उठाकर रख दीजिए, अल्टीमेटली ये हमारे पास क्या आएगा, बाउंडेड आएगा, क्लियर है। तो जी एन एक्स हमारे पास क्या आ रहा है, डिक्रीजिंग भी है और बाउंडेड भी है। आप एक्स की वैल्यू पर्टिकुलर रख के देखना है, ऐसा नहीं गुरुजी कुछ भी रख, एक्स की वैल्यू वन रख, वन बाई टू रख लो, वन बाई थ्री रख लो, कुछ भी रख लो, फिर एन की वैल्यू वन टू थ्री रखोगे तो डिक्रीजिंग आएगा, गेटिंग माय पॉइंट। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है स्टूडेंट को कि सर कैसे आ रहा है जीरो टू वन में, ऐसा नहीं भाई साहब, कोई एक पर्टिकुलर फिक्स वैल्यू रख के फिर एन लगाना है, है ना, तो हमारे पास डिक्रीजिंग आएगा, getting my point, very important है ना। और ये बाउंडेड तो है ही है, क्योंकि जीरो टू वन के बीच में तो बाउंडेड तो आएगा आएगा, राइट। तो ये बाउंडेड हो गया, ये हमारे पास कन्वर्जेंट हो गया यूनिफॉर्मली, तो प्रोडक्ट फंक्शन हमारे पास क्या जाएगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा बाय द ABEL'S Test, right. तो इस तरह से हम बहुत इजीली इसको यहाँ पे समझ सकते हैं। इसमें ये वाला क्वेश्चन जो है ये मैं कमेंट बॉक्स के लिए दे रहा हूँ और आपको पता लगाना है कि यार ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या नहीं है। इसका आंसर लाने में आपको कितना टाइम लगा ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इसमें Uniform Convergence की पूरी पूरी प्लेलिस्ट आप यहाँ जाके देख सकते हैं। अगर आप CSIR NET और GATE Exams या JAM एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसका जनरल एप्टीट्यूड के लिए मैंने काफी ऐसा वीडियो अपलोड कर रखा है, आप यहाँ जाके देख सकते हैं। मेरा नया चैनल यहाँ जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.